विपक्ष के विरोत के बापजूद संसद में दोनीमा से पारित हुए किसानबिल का विरोत करने पर आर्ट संसद सस्पेंड हुए जिनमें आप पार्टी के राजय सवा संसद संजय सिंग भी हैं योगी सरकार ने इन पर देश दुरो के मुकदमे के साथ सब विविन दाराओं में तेरह मुकदमे कायम कर रखे हैं हमारे वरेष्टी रुपोर्ट आरकर सर्माने संजेज सिंग से उत्तर प्रिदेश में कोरोना गोडाले के आरोप किसान होगे मुद्धियादी विविन मामलों पर विश्तित बातचीत की आप भी देकर सुनें संजेज सिंग के वेजबाब बचार इनके बार रंजी सिंग जी अस्ता वाले विर्म सिंग जी आज हमारे साथ हैं आम आद्मी पार्टी के जाने माने सांसद स्री संजय सिंग जी आज हमने उन से देश के कई मुदों बर बात की आप भी सुनिए उनकी बेवाक से लिमें उनके उत्ता इस सरकार ने मेरे उपर देश द्रो का मुकदमा लगा दिया है अब ये देश द्रो का मुकदमा क्यों लगाया गया आप सुब लोग भली भाती जानते हैं पिछले तीन चार महीनों से मैं लगातार उत्तर प्रदेस में आम आदमी पार्टी के साथियों के साथ मिलके, कारिकरताओं के साथ मिलके, तमाम वो जनहित के मुद्दे उठाने की कोसिस कर रहा हूं, तमाम वो अत्याचार और अन्याए के खिलाफ आवाज उठाने की कोसिस क कर रहा हूं जो आज उत्तर प्रदेश में अन्याय और अत्याचार हो रहा है हत्याओं का जो सिलसिला लगातार चल रहा है और समुदाए विसेश को टार्गेट करके जो हत्याओं हो रही है इसके खिलाप मैं लगातार बोलता रहा मैंने ब्राम्हर समाज में हो रही हत्याओं के खिलाब बोला आपको याद होगा जब प्रभाद मिश्रा जो बारवी में पढ़ने वाला च्छात्र था जिसकी इंकाउंटर करके हत्या कर दी गई उसका मामला मैंने उठाया खुशी दूबे जो दो काट के हत्या कर दी गई उनका मामला उठाया पत्रकार विक्रम जोसी जी की जब हत्या हुई गाजियाबाद में तो उनके घटना है उतरप्रदेश में हो रही थी इनको लेके बैने कहा कि ब्राम्भर समाज की हत्या हो रही है उतरप्रदेश में और इसको सरकार को रोकना चाहिए ब्यापारी एक इंद्रकान त्रिपाथी महोबा में थे जिन से छे लाग की रंगदारी एसपी मांगता है पाटीदार और वो एसपी आज तक खुले आम घुम रहा है इंद्रकान त्रिपाथी छे लाग की रंगदारी नहीं दे पाते हैं तो उनकी हत्या करा दी जाती है अब बताईए इन सवालों पर मुझे बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए एक दलित वक्त था उसको पांच दिनों तक ठाने में रखके बरबरता पूरुक्त पीटा गया मारा गया और उसकी हत्या हो गई मैं उनके परिवार से भी बिलने गया उनके गाह हो गया अब बताईए कि ये मामले उठाने चाहिए नहीं उठाने चाहिए लखीम पूर खीरी में एक दलित परिवार की बच्ची के साथ बलात कार करके उसकी हत्या कर दिया गया उसका शरीर छट वी छट कर दिया गया बलिया में एक राजबर लड़के को इतना बुरी तरीके से मारा उसको मार मार के अदमरा कर दिया गया तो ये तमाम मामले जो घटित हुए जान पूर में बच्ची के साथ बलातकार का मामला हुआ, मैं उनके परिवार से मिलने गया, और बहुत दुख के साथ आपको बताना पड़ रहा है, जब उसकी मा से लोगों ने मिलवाया, तो उसके मुह में आवाज नहीं थी, बोल नहीं सकती, अपनी पीड़ा भी किसी को नहीं बता सकती, तो ऐसी ऐसी घटना है उत्तर प्रदेश में निशन्स हत्याएं, बलातकार की घटना हैं, अलग-अलग समाज के लोगों को टार्गेट करना, आठ पुलिस वालों की हत्या हुई, आठ पुलिस वालों को एक मुटबेड में वो मारे गए, तो उनके सभी परिवारों से मैं म रुकनी चाहिए, पिछरों की हत्याएं, रुकनी चाहिए, अलग-अलग जातियों के साथ अन्याय और अत्याचार रुकना चाहिए. और ये सब की आवास थी कि उत्तर प्रदेश में जाती वाद चल रहा है उत्तर प्रदेश में विभिन समाज के लोगों को टार्गेट किया जा रहा है तो मैंने यही कहा कि एक मुख्यमंतरी 24 करोन जनता का अभी वावक होता है उसकी जिम्मेदारी है सब के साथ नयाय करे वो किसी एक जाती का मुख्यमंतरी नहीं है वो किसी एक धर्म का मुख्यमंतरी नहीं है वो पूरे उत्तर प्रदेश का मुख्यमंतरी है तो मैंने योगी जी से यही अपील झाल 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 झाल